हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं अभय कुमार शुक्ला आप सभी का अपने चैनल STUDENT FEVER में स्वागत करता हूं। और आज आप सभी से एक स्पेशल टॉपिक पे बात करेंगे। बहुत दिनों बाद आप सभी से जुड़ने का मौका मिला और प्रयास किया जाएगा कि अब कंटिन्यू आप सभी से जुड़ा रहा जाए। थोड़ा इधर डिस्टर्ब हो गए थे बहुत दिन तक और टाइम नहीं मिल रहा था। तो आइए अभी आप सभी से बात करेंगे bonus bonus के रिगार्डिंग कि railway में जो bonus दिया जाता है वह bonus किन किन एम्प्लॉय को मिलता है, किन किन पोस्ट पे मिलता है और उसके साथ ही कितना मिलता है, और क्या डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट जिनका वेतन, जैसे मान लीजिए जिनका वेतन डिफरेंट है तो क्या उनको डिफरेंट मिलता है, क्या जिनका वेतन सेम है उनको कितना मिलता है, या जैसे कि जैसे मान लीजिए कि groupd पोस्ट वाले को कितना मिलेगा, सी को कितना मिलेगा, या गैजेटेड रैंक को क्या मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो देखिए है क्या कि bonus, इसको आप ऑफिशियल भाषा में जानिएगा तो इसको पी एल बी कहते हैं, जैसे प्रोडक्टिविटी लिंक bonus. होता क्या है कि यह group D and group C category के जितने भी पोस्ट के एम्प्लॉई हैं उनको यह bonus दिया जाता है और साल में एक बार मिलता है, ये वन ईयर में। तो इसका है क्या कि यह group D and group C non gazetted rank के जितने भी कर्मचारी हैं उनको यह bonus दिया जाता है। और इस bonus में नॉर्मली हम सभी के बीच दो भाव भावनाएं हैं। कुछ लोग को मानना है कि कितना रुपया मिलता है, कुछ लोग इतना ही जानते हैं कि अठहत्तर डेज़ का railway एम्प्लॉई को bonus मिलता है, यानी अठहत्तर दिन का जो उनका वेतन है वो मिलता है। तो इस तरह से देखा जाए तब तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, जिसका वेतन ज़्यादा है उसको ज़्यादा मिलेगा, जिसका कम है उसको कम मिलेगा। और साथ ही साथ अठहत्तर दिन का वेतन एक मायने रखता है। मान लीजिए नॉर्मल भी अगर आप groupd एम्प्लॉई से कंपेयर करते हैं तो अठहत्तर हज़ार के आसपास हो जाएगा, उसको bonus मिलना चाहिए, जो कि ऐसा नहीं है। तो इसका क्या है बेस, किस पे इसको रेडी किया जाता है, किस पे तैयार किया जाता है और उसके अनुसार से आपको bonus दिया जाता है। तो देखिए bonus का एक क्राइटेरिया है, इसको सीलिंग कहते हैं। सीलिंग के अनुसार से इसको फिक्स किया जाता है कि जो एम्प्लॉई हैं groupd या ग्रुप सी का, इनका एक फिक्स वेतन होगा और वो सरकार फिक्स करती है जैसे कि कितना होगा। तो पहले क्या था कि साढ़े तीन हज़ार एक वेतन फिक्स किया गया सीलिंग, जो कि हमारा मंथली वेतन फिक्स होगा सभी एम्प्लॉई का, चाहे वो groupd हो या ग्रुप सी हो, कि इनका वेतन साढ़े तीन हज़ार होगा, उसी का आधार पर हम लोग इनको bonus दिया जाएगा। लेकिन आगे धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते इसको सात हज़ार किया गया। अभी जो bonus मिलता है वह सात हज़ार सीलिंग के आधार पर मिलता है, यानी आपका एक मंथ का वेतन सात हज़ार रुपया होगा। इस तरह से आप हम हम आपको क्या बोले कि एक टोटल वित्तीय वर्ष में आपको दिया जाता है। तो इसमें है क्या कि एक साल का वेतन आपका निकाला जाएगा, तो बारह मंथ का अगर आप वेतन निकालते हो पर डे पर मंथ सात हज़ार करके सीलिंग, तो आपको टोटल चौरासी हज़ार आएगा। इसको अगर आप पर डे के हिसाब से निकालोगे तो आपको लगभग दो सौ तीस रुपये के आसपास आता है। तो आपको जो दिया जाता है वो अठहत्तर दिन का bonus दिया जाता है, यानी अठहत्तर दिन का वेतन दिया जाएगा किसके आधार पे, सात हज़ार सीलिंग के आधार पे। तो सेवन थाउजेंड जो आपका सीलिंग है उसके आधार पे आपका bonus बनता है सत्रह हज़ार नौ सौ इक्यावन रुपया, ठीक है।
तो अभी तक जो bonus दिया जा रहा था वह सत्रह हज़ार नौ सौ इक्यावन रुपया दिया जा रहा था, ठीक है, दोनों कर्मचारी को, चाहे वह ग्रुप सी हो या groupd हो, नॉन गजटेड रैंक के जो भी कर्मचारी हैं। अब देखिए, अब इसमें मेन टॉपिक आता है जो हम सभी नए rrb से आए लोग या जो भी ntpc आए या groupd आए या जो कर्मचारी अभी इधर ज्वाइन किए हैं, क्या उनको bonus मिलेगा या नहीं, ये टॉपिक है। तो इसमें क्या है, बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि मेरा ज्वाइनिंग इतना बजे इतना तारीख हुआ कि भैया क्या हुआ, मिलेगा कि नहीं। कुछ लोग बोले कि सर अभी तो हम लोग जनवरी में ज्वाइन किए हैं, क्या हमको मिलेगा या नहीं। हम खुद जुलाई में ज्वाइन किए हैं, तो जुलाई अगस्त से हम लोग का शुरू हुआ, तो हम लोग को मिलेगा या नहीं। तो देखिए होता क्या है, जो अभी आपको bonus मिलेगा उसको दुर्गा pujabonus कहिए या माने फेस्टिवल bonus जो मिलेगा, लगभग दुर्गा पूजा में ही मिलता है, वो सप्तमी से पहले इधर दो तीन रोज के अंदर में आ जाएगा। होता क्या है इसमें कि पिछले साल का, यानी दो अभी जैसे दो हज़ार तेईस में जो मिलेगा वो दो हज़ार बाईस का एक अप्रैल से लेकर और दो हज़ार तेईस का इकतीस मार्च तक जो लोग प्रेजेंट होंगे इस पूरे साल में, उनको यह bonus उनके प्रेजेंट जो कि अटेंडेंस है उसके अनुसार से दिया जाता है। ऐसा नहीं है कि अगर आप साल में आप दस दिन प्रेजेंट हो गए तो आपको पूरा साल का bonus मिल जाएगा, नहीं, उसी डे के अनुसार दिया जाएगा। क्योंकि जैसे बताया आपको दो सौ तीस रुपया पर डे के हिसाब से आता है। और अभी इस बार जो चर्चा चल रहा है कि इसमें इसका इंक्रीमेंट किया गया है, ऐसा मुझे कोई ऑथेंटिक न्यूज़ अभी तो नहीं मिला, लेकिन हो सकता है जो भी बड़ा होगा तो जैसा उसका न्यूज़ आता है, अब तो दो चार पाँच दिन में पेमेंट भी होगा तो पता लग जाएगा कितना bonus आ रहा है। लेकिन सुनने में आ रहा है कि तेईस हज़ार के आसपास इसमें bonus आपको मिलना मिलेगा। लेकिन अभी जो क्राइटेरिया अभी तक जो चलता आ रहा है तो सत्रह हज़ार नौ सौ इक्यावन रुपया मिलता है। हाँ, अगर आप मान लीजिए कि साल में कुछ दिन अब्सेंट है, बहुत बहुत दिन तक अब्सेंट है, तो ऐसा नहीं है, अगर आपने दो मंथ भी काम किया तो आपको bonus मिलेगा। railway आपको एक भी रुपया आपका नहीं छोड़ सकती है, चाहे आप दस दिन ही क्यों नहीं काम किए हों, उस दस दिन का भी bonus आपको देगी। लेकिन हाँ, अगर आप साल में एक भी दिन छोड़े हैं तो उस एक दिन का काट लिया जाएगा। तो जो आपका हिसाब बनेगा पूरे वित्तीय वर्ष में, जैसे एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक, तो इतना रुपया आपको bonus के रूप में इस डी पी में आपको, यानी दुर्गा पूजा के इस टाइम पीरियड में आपको दिया जाएगा और उससे आप अपने इस फेस्टिवल सीजन को एंजॉय कीजिए। तो जो नए rrb से आए हैं उनके लिए है कि अगर जिनका ज्वाइनिंग मार्च से पहले हुआ होगा, चाहे वो जितना भी दिन का हुआ हो, तो उतने दिन का bonus उनको मिलेगा, इंडिपेंडेंट चार्ज जब से लिए होंगे। अगर आप अप्रैल के बाद ज्वाइन किए हो तो इस बार आपका bonus नहीं मिलने वाला है। जैसे हम लोग इधर अप्रैल के बाद ज्वाइन किए हैं तो हम लोग का bonus इसमें नहीं मिलेगा। तो इस तरह से फाइनल ये रहा कि आपका bonus टोटल क्या आएगा और कितना तक आएगा। चलिए नेक्स्ट वीडियो जल्द से जल्द ट्राई करते हैं कि जल्द से जल्द मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद, जय भारत। अगर अभी भी आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।